कोरोना महामारी वच्चे वड़ा प्रधान नरेंद्र मोदी द्वारा देशने पाच मी वार संबोधन करता चनाव्यूचे के देशनों एत्ती हासिक 20 लाग करोडनों आर्थिक पैके चाहिर करवामा आव्यूचे तेमेज मोदी जिये पोताना संबोधन दरम्यान लोकडान च ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के माइने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिन्तन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्म निर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ती की चिन्ता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विया इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मांती हो वो संस्कृती वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पड़ता ही हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संक्ल प्रशक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियो हाल में सरकार ने कोरोना संक्ट से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उससे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गति देगा मैं आपको बहुत बहुत शुपकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्थ का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद